नमस्कार, मैं अंसारी सर, ANSARI INSTITUTE की तरफ से आप सभी का अभिनंदन करता हूं। हम अपने इंस्टीट्यूट अंसारी ANSARI INSTITUTE की तरफ से ओपन एंड डिस्टेंस एजुकेशन को बच, के बच्चों को अपनी सेवाएं दिया करते हैं। ख़ास तौर से इग्नू और एनआईओएस के बच्चों को हम नियमित रूप से आपके सामने कुछ न कुछ इन्फॉर्मेशन अपडेट प्रस्तुत करते रहेंगे। हमने देखा है कि इग्नू और एनआईओएस के बच्चों को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। उनको इन्फॉर्मेशन, रूल्स रेगुलेशन, तमाम तरह की जानकारियों का अभाव रहता है, जिसकी वजह से वो काफ़ी परेशान रहते हैं। इन्हीं समस्याओं को दिमाग में रखते हुए हमने सोचा है कि नियमित रूप से हम आपके सामने आएंगे और अपने यूट्यूब के माध्यम से आपके सामने वह तमाम इन्फॉर्मेशन और सूचनाएं देंगे जिससे आपकी समस्याएं कम हो सकें। हम आपकी समस्याओं को कम करने के लिए आपके होकर ड्राफ्टिंग करेंगे, ज़रूरत पड़ा तो आरटीआई करेंगे। अगर आपको लगता है कि आप हमसे कनेक्ट होकर लाभान्वित हो सकते हैं तो मैं कहूँगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और यूट्यूब चैनल के नीचे लगे लिंक में जो फॉर्म है उसको फिलअप कीजिए। फ़िलहाल इग्नू से संबंधित एक इन्फॉर्मेशन, एक सूचना मैं आपके संग शेयर करना चाहता हूं। इग्नू ने 14 फरवरी 2022 को दिसंबर टर्म एंड एग्जामिनेशन का रूटिंग पब्लिश कर दिया है। इस टर्म एंड के रूटिंग को लेके बच्चे काफ़ी व्याकुल थे, स्टूडेंट्स काफ़ी व्याकुल थे, तो यह सूचना आपके समक्ष आ चुकी है। लेकिन इग्नू ने इस संबंध में कुछ कंडीशंस रखे हैं कि आपको एग्ज़ाम में बैठने का परमिशन प्रोविजनल है। आपको क्या-क्या कंडीशन फुलफिल करना है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन, जिस कोर्स के लिए आप रजिस्टर हैं और आप समय सीमा के भीतर हैं तभी आप एग्ज़ाम में अपीयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप इन तमाम सब्जेक्ट का अगर असाइनमेंट जमा किए हैं तभी आपका रिजल्ट पब्लिश होगा। इसके अलावा आप जो समय सीमा है, मिनिमम समय सीमा को आप मेंटेन कर पा रहे हैं कि नहीं। इसके अलावा आपने उन सब्जेक्ट का एग्ज़ाम फी पे किया है कि नहीं। ये तमाम इंफॉर्मेशन इग्नू ने कंडीशंस रखे हैं। इसके अलावा आपको चूँकि कोविड काल, कोविड पीरियड चल रहा है, इसलिए आपको कोविड से संबंधित तमाम जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उनको पालन करना पड़ेगा ताकि किसी भी तरह की कोई समस्या न हो। आपको सोशल डिस्टेंसिंग का मेंटेन करना पड़ेगा, कोविड के जो रेगुलेशंस हैं उनका ध्यान रखना पड़ेगा। जैसा कि आप जानते हैं, एग्ज़ाम इग्नू के एग्ज़ाम दो शिफ्ट में होते हैं, एक 10 से 10 से 1 और दूसरा जो शिफ्ट है वो देखिए 10 से 1 मॉर्निंग का शिफ्ट और इवनिंग शिफ्ट 2 से 5।
तो इन बातों को आप ध्यान में रखिएगा। इन बातों को ध्यान में रख के ही आपको एग्ज़ाम में अपीयर होना है। आप इग्नू एग्ज़ाम के पहले अपने हॉल टिकट को पब्लिश कर देगा, जो कि आप उनके वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। और इग्नू के तमाम सेंटर्स को बोला गया है कि वो कोविड के नियमावली का पा, पालन करेंगे। और आप जिस भाषा में आपने अपने कोर्स को रजिस्टर किया है उसी भाषा में आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसके अलावा इग्नू ने एक ऑप्शन दिया है, आप हिंदी और इंग्लिश मीडियम में भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। आपको ये तमाम जो पेपर्स हैं, इन तमाम पेपर्स के एग्ज़ाम्स होंगे। यहाँ पे लंबा लंबी चौड़ी लिस्ट है, जैसा कि आप जानते हैं इग्नू में तो लंबा कोर्स है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं। अब यहाँ पे कुछ सब्जेक्ट्स के टाइम टेबल दिए हुए हैं, आप टाइम टेबल को मेंटेन कीजिए, अपना रूटिंग देख लीजिए। हालांकि आप ये रूटिंग इग्नू के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही साथ सेम रूटिंग हम अपने यूट्यूब चैनल के लिंक में भी प्रोवाइड कर देंगे पीडीएफ के रूप में, ताकि आपको किसी की समस्या का सामना न करना पड़े। हमने देखा है कि कुछ बच्चों को इस तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है कि उनके दो सब्जेक्ट एक ही दिन एक ही शिफ्ट में हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि हो सकता है आपने एडमिशन लेते वक्त एक ही ग्रुप के दो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लिए थे। ऐसा इसलिए भी हो सकता है कि आपके फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम के पेपर्स एक संग क्लैश कर गए और जो एक ही ग्रुप के हैं, तो अगली बार से आप जब भी कोई एडमिशन लीजिए या रजिस्ट्रेशन कीजिए तो इन सब बातों का ख्याल कीजिएगा। रजिस्ट्रेशन और एडमिशन काउंसलिंग से संबंधित किसी भी तरह की अगर सेवा आपको हमसे लेनी है तो आप हमसे संपर्क साध सकते हैं। आप हमारा फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, जो कि हमारे यूट्यूब चैनल के लिंक के नीचे लिंक में रहेगा। इसके अलावा कोई भी परेशानी हो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम इग्नू के बच्चों को अपनी सेवाएं देने के लिए प्रस्तुत हैं। और अगर आपको इससे संबंधित कोई भी प्रश्न है, आप हमसे संबंध आप हमसे संपर्क कीजिए, हम आपके समस्या को ठीक करने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी सेवाएं पसंद आएंगी, इसलिए आप नियमित रूप से हमारे संपर्क में रहें, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद। इसके अलावा अगर और किसी भी तरीके की जानकारी आपको ज़रूरत है तो आप हमें कमेंट में बताएं। धन्यवाद।